Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे reasoning के प्रश्नों की। ये क्वेश्चन जो स्क्रीन पे लिखा हुआ है हाल फिलहाल एसएससी के एग्जाम में पूछा गया है। इसका जो लॉजिक है वो देख लीजिएगा। यहाँ पे आपको देखिए मिसिंग नंबर है, ये संख्या क्या आएगी वो बताना है, यहाँ पर कौन सी संख्या आएगी वो आपको बताना है। तो देखिए हम कैसे करेंगे इस प्रश्न को। अगर आप इन दोनों संख्याओं को जोड़ लें, बारह और बयालीस को जोड़ोगे तो कितना होगा, बारह और बयालीस को आप जोड़ोगे तो ये चौवन होगा। ठीक है, जब हमें ये संख्या फाइंड करनी है ये वाली, तो मैं ये देखूंगा कि ये वाली संख्या कैसे है, ये वाली कैसे है, क्योंकि ये पूरी रो मुझे सॉल्व करनी है। मैंने इन दोनों को जोड़ा, चौवन हो गया। अब इस कॉलम में इन दोनों का योग चौवन हो गया। इसमें से मैं ये नीचे तीसरी वाली संख्या को घटा देता हूं, यानी कि सोलह को अगर मैं घटा दूंगा, चौवन में से अगर मैं सोलह को घटा दूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, अड़तीस मिल जाएगा। ये वाला क्या मिलेगा भाई, अड़तीस मिल जाएगा। क्लियर इतनी बात, ये अड़तीस मुझे मिल गया। कैसे मिला, इन दोनों को जोड़ के ये घटाया। अब वही लॉजिक यहां लगाऊंगा, इन दोनों को जोड़ूंगा, एक सौ आठ और सत्तर को जोड़ूंगा तो ये जोड़ने के बाद हो जाएगा एक सौ अठहत्तर, और इसमें से माइनस करूंगा ये नीचे वाली संख्या, जैसे यहां नीचे वाली माइनस की थी वैसे ही यहां पे छियानवे को मैं माइनस कर दूंगा, आठ में से छह जाएगा दो आ जाएगा, और सत्रह में से नौ जाएगा तो आठ आ जाएगा। देखो बयासी आ जाएगा, और बयासी ही मेरा यहां पे दिया गया है। सेम लॉजिक आगे फॉलो होगा, इन दोनों को जोड़ना है, ठीक है, यानी कि टू फाइव फोर, ठीक है, इन दोनों को जोड़ना है टू फाइव फोर और वन सेवेंटी एट, इनको जब मैं जोड़ूंगा तो ये क्या हो जाएगा, आठ चार बारह कैरी का वन, पांच सात बारह कैरी का वन तेरह, कैरी का फिर से वन, दो और एक तीन, और कैरी का वन चार, चार सौ बत्तीस हो गया। इन दोनों को जोड़ने पर नीचे वाली संख्या को माइनस करूंगा, यानी कि तीन सौ पांच को माइनस करूंगा, कितना आ जाएगा, चार सौ बत्तीस में से तीन सौ पांच को माइनस किया तो ये एक सौ सत्ताईस आ जाएगा। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, एक सौ सत्ताईस आपको बी ऑप्शन में मिल जाएगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला सवाल है, एक पंक्ति में मोहन का स्थान बाएं छोर से एक हजार है और दाएं छोर से दो हजार है, तो बताइए कि इस पंक्ति में कुल कितने लड़के हैं, यानी कि टोटल संख्या पूछ रहा है। देखिएगा, टोटल संख्या पूछे चाहे लेफ्ट से पूछे चाहे राइट से पूछे, मैं यहां पे क्लियर कर देता हूं। उसने टोटल स्टूडेंट की संख्या पूछे, यानी कि टोटल लड़के पूछे कितने हैं, तो टोटल बराबर होता है left plus right minus one, यानी कि लेफ्ट राइट दोनों तरफ से जोड़ करके माइनस वन कर देंगे, ठीक है ना। चलिए जोड़ लीजिए, लेफ्ट से कितना एक हजार, राइट से कितना दो हजार, और उसमें से हम क्या कर देंगे, माइनस वन, तो टोटल संख्या हमारी यहां पे निकल के आ जाएगी। टोटल संख्या एक हजार और दो हजार तीन हजार, तीन हजार में से माइनस कर दो एक, तो ये हो जाएगा आपका दो हजार नौ सौ निन्यानवे। ठीक है, यानी कि पहला ऑप्शन सही जवाब है। ये तो हो गया टोटल निकालने का तरीका। अगर वो पूछ ले लेफ्ट से, तो लेफ्ट से कैसे निकालते हो, total minus right plus one. अगर वो पूछे राइट से बताइए तो टोटल लिखना है, माइनस लेफ्ट से कर देना है और प्लस वन। लेफ्ट से पूछे चाहे राइट से पूछे सेम फॉर्मूला है। लेफ्ट से पूछेगा तो टोटल में से राइट को माइनस करेंगे, राइट से पूछेगा तो टोटल में से लेफ्ट को माइनस करेंगे, प्लस वन करना है। चाहे टोटल पूछ ले, चाहे लेफ्ट से पूछ ले, चाहे राइट से पूछ ले, आप आसानी से बता दोगे। ठीक है, चलिए अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न है, सौ छात्रों की कक्षा में मोहन का स्थान ऊपर से चालीस है और शनि का स्थान निचले छोर से बयालीस है, तो मोहन और शनि के बीच कितने छात्र हैं? चलिए यहां पे मैं एक लाइन बनाता हूं समझाने के लिए। ये मैंने एक लाइन बना ली, इस लाइन में टोटल सौ छात्र हैं। कितने हैं? टोटल सौ छात्र हैं। अब बोला गया है कि मोहन का स्थान ऊपर से चालीस है, कहां से? ऊपर से, ऊपर से मोहन का स्थान चालीस, तो यहां कहीं पे मैं मान लेता हूं चालीस होगा, मोहन का स्थान ऊपर से चालीस है। शनि का स्थान निचले छोर से बयालीस, यानी कि नीचे की तरफ से शनि का स्थान कितना है? बयालीस है, तो मैं शनि का स्थान यहां पे बयालीस मान लेता हूं, नीचे से यहां पे बयालीस आएगा, ऊपर से यहां चालीस आएगा। बोला है मोहन और शनि के बीच कितने छात्र हैं। अब यहां पे कितने छात्र बचे वो बताना है। तो टोटल छात्र हमारे पास कितने थे? सौ थे। टोटल छात्र हमारे पास सौ थे। अब मैं यहां नीचे से गया तो बयालीस छात्र ये हो गए, ऊपर से आया तो चालीस ही हो गए, तो बयालीस और चालीस मिलकर के कितने हो गए? बयासी। तो सौ में से टोटल मैं बयासी माइनस कर दूंगा। यहां से लेके यहां तक नहीं पूछा, यहां से लेके यहां तक नहीं पूछा, वो यहां बीच का पूछ रहा है। तो चालीस तो ये गए, बयालीस ये गए, टोटल बयासी गए, तो बचे कितने यहां पे? सौ में से बयासी को माइनस कर दो, अट्ठारह छात्र बचे। तो बीच में टोटल कितने छात्र होंगे? अट्ठारह। सी ऑप्शन हो जाएगा सवाल का सही जवाब। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, सौ छात्रों की कक्षा में देवेश का स्थान ऊपर से साठ है और मीना का स्थान निचले स्थान निचले छोर से सत्तर है, तो बताइए देवेश और मीना के बीच कितने विद्यार्थी हैं? चलिए मैं एक लाइन फिर से बनाऊंगा यहां समझाने के लिए। इस लाइन में टोटल सौ छात्र हैं, ठीक है, टोटल सौ। बोला क्या गया है? देवेश का स्थान निचले छोर से साठ है, निचले छोर से, तो यहां से निचले छोर से बोला है साठ, तो यहां पे कहीं साठ आएगा, ठीक है, यहां पे साठ आएगा। कौन है ये? देवेश, ठीक है, देवेश का निचले छोर से साठ है। और मीना का स्थान निचले छोर से सत्तर है, ये ऊपर से था इसका, देवेश का जो स्थान था वो ऊपर से था, तो मैं इसे काट देता हूं, दोबारा से एक लाइन बनाता हूं क्योंकि मैंने उसका निचले छोर से कर दिया था। देवेश का स्थान ऊपर से है साठ, तो देवेश का स्थान जो है ऊपर से साठ है, ठीक है। टोटल इसमें सौ छात्र हैं और निचले छोर से मीना का स्थान सत्तर है। नीचे के छोर से, नीचे के छोर मतलब यहां से, यहां से मीना का स्थान सत्तर है, तो यहां कहीं सत्तर आएगा, ये मीना का स्थान हो जाएगा सत्तर, ठीक है। बोला है देवेश और मीना के बीच में कितने विद्यार्थी हैं। देखो यहां से और यहां तक इतने बीच में कितने विद्यार्थी हैं ये बताना है, जबकि टोटल तो हमारे सौ हैं। अब एक चीज नोट कर लीजिए, टोटल जो स्टूडेंट है सौ, अब मैं नीचे से ऐसे गया तो सत्तर हो गए, ऊपर से आया तो साठ, तो इस सत्तर और इस साठ को जोड़ दीजिए, जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ तीस हो जाएगा। इसमें से टोटल जो सौ थे उसको माइनस कर दीजिए, बचेगा कितना, तीस। तीस आंसर नहीं है, आप ऑप्शन में देख के तीस मत कर देना, तीस अभी आंसर नहीं है। इसमें से आप क्या करोगे, दो माइनस करोगे, अट्ठाईस आंसर है। दो क्यों माइनस करा ये भी मैं बताता हूं। जब आप इधर से आए ऊपर से, तो आपने ये वाला जो स्थान था मीना का, ये काउंट कर लिया था, है ना, कर लिया था जब ऊपर से आए थे। और जब नीचे से ऊपर गए तो देखो ये वाला स्थान फिर से काउंट हो गया, यानी कि दो माइनस कर देना है। मैं यहां से यहां तक का स्थान बता रहा हूं, फिर भी मैं ऊपर से आने तक काउंट कर लिया, कर लिया कि नहीं। जब मैं ये वाला स्थान बता रहा हूं तब भी मैंने यहां से लेके ऊपर तक जाने तक जिससे काउंट कर लिया, तो दो बार स्थान काउंट हो चुके हैं, इसलिए दो माइनस करेंगे तो अट्ठाईस आंसर है। पहला ऑप्शन सही जवाब। सभी को क्लियर हुआ? चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, बयालीस की कक्षा में भारती दिव्या से आठ स्थान आगे है। देखिएगा ये मैं बना लेता हूं आपको समझाने के लिए, ठीक है। बयालीस बयालीस की कक्षा में, यानी कि यहां से लेके यहां तक टोटल कितने हैं बच्चे हैं, बयालीस। यहां से लेके यहां तक ये कोई कक्षा है, इसमें बयालीस बच्चे हैं। बोला गया है भारती दिव्या से आठ स्थान आगे है, जो कि कक्षा में छब्बीसवें स्थान पर है। समझना, भारती दिव्या से आठ स्थान आगे, ये जो भारती है ना, ये दिव्या से आठ स्थान आगे है, जो कि छब्बीसवें स्थान पर है। तो दिव्या कहां पर है भाई? यहां से दिव्या कहां पर है? यहां से दिव्या छब्बीसवें स्थान पर है। ऐसे चलोगे आप, छब्बीसवें स्थान पर है दिव्या, लेकिन भारती दिव्या से आठ स्थान आगे है। भारती जो है वो दिव्या से आठ स्थान आगे है। अब दिव्या से भारती आठ स्थान आगे है, तो जब ये छब्बीस है तो माइनस इसमें से आठ कर दो, यहां पे कौन आ जाएगी? भारती आ जाएगी। तो छब्बीस माइनस आठ कर दोगे तो ये कहां पे आ जाएगी? छब्बीस माइनस आठ, ये अट्ठारह होगा। ये क्या होगा? अट्ठारह। तो बताइए कि अंत से भारती का स्थान कौन सा होगा? अंत से भारती का जो स्थान है वो कौन सा होगा? अंत से कह रहा है, कैसे बताओगे भाई इस क्वेश्चन को आप?
बयालीस की कक्षा में भारती दिव्या से आठ स्थान आगे है। स्थान भारती दिव्या से आठ स्थान आगे, सॉरी एक गलती हो गई यहाँ पे, एक गलती हो गई है, चलिए मैं उस गलती को सुधारता हूं अभी। भारती जो है वो दिव्या से आठ स्थान आगे है, तो ये दिव्या होगी ना, तो इससे भी आठ स्थान आगे होगी भारती। हमने यहां पे पीछे कर दिया था क्वेश्चन को। अगर आप मेरी तरह गलती नहीं पढ़ोगे तो सही है, अगर मेरी तरह आपने गलत प्रश्न को कर लिया तो सवाल भी गलत हो जाएगा। मैंने पीछे कर दिया था जबकि उसने बोला कि भारती जो है आगे है दिव्या से, तो दिव्या से आगे है ना आठ अंक, तो मैंने आठ स्थान आगे कर दिया। चलिए अब मैं छब्बीस में आठ जोड़ दूंगा, छब्बीस में आठ जोड़ दूंगा तो ये कौन सा स्थान हो जाएगा भाई, ये चौंतीसवां स्थान हो जाएगा। कितना, चौंतीसवां स्थान। टोटल बयालीस है, तो अंत से भारती का स्थान क्या होगा, अंत से, तो ये बयालीस है, अंत से पूछा ना, ये चौंतीस है, तो भैया बयालीस में से आप चौंतीस को माइनस कर दोगे? नहीं, हमेशा एक अंक ज्यादा से माइनस करते हैं, याद रखना, हमेशा एक अंक ज्यादा से नौवां स्थान हो जाएगा। आपने अल्फाबेट के जो नंबर क्वेश्चन पढ़े होंगे उसमें छब्बीस अल्फाबेट होते हैं, लेकिन माइनस हमेशा कहां से करते हैं, सत्ताईस में से। आपने अगर नहीं पढ़ा है तो हमने वीडियो अपलोड किए हुए हैं, आप reasoning की प्लेलिस्ट खोलिए, वहां से आपको पूरी जानकारी मिलेगी। एक अंक ज्यादा से माइनस करते हैं, हमेशा याद रखना है, जो पीछे वाली वैल्यूज को होते हैं ना उनको एक अंक ज्यादा से माइनस करते हैं। जैसे टोटल छात्र हमारे पास बयालीस हैं तो एक अंक ज्यादा से यानी कि तैंतालीस में से माइनस करेंगे। ऐसे अल्फाबेट में छब्बीस अंक होते हैं, इसमें से एक अंक ज्यादा सत्ताईस में से माइनस करते हैं जब पीछे से पूछता है तो। तो हमारा जो स्थान आ जाएगा यहाँ पे नौवां स्थान आ जाएगा। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, किसी पंक्ति में पच्चीस लड़के लड़कियां एकांतर में खड़े हैं, यदि पंक्ति के प्रारंभ में लड़का हो तो लड़कियों की संख्या क्या होगी? देखिए प्रारंभ में कौन है, लड़का यानी कि बॉय, उसके बाद में गर्ल, फिर बॉय, फिर गर्ल, फिर बॉय, फिर गर्ल, ऐसे ही तो आएंगे। अब जब संख्याएं सम होती है ना, जब संख्याएं सम होती हैं तो यहां पे जो फर्स्ट में खड़ा है वही लास्ट में खड़ा होगा, ऐसा नहीं। चलिए मैं आपको बता देता हूं, टोटल छात्र पच्चीस हैं, पच्चीस में से एक चीज क्लियर करो कि बारह गर्ल होंगी और बारह बॉय होंगे, इतना तो क्लियर है, बारह गर्ल होंगी बारह बॉय होंगी, ठीक है, पच्चीस में से। लेकिन एक या तो लड़का ज्यादा होगा या एक लड़की ज्यादा होगी, ऐसा तो होगा, तभी तो पच्चीस होंगे। ये तो बारह और बारह चौबीस हो रहे हैं। याद रखना जो स्टार्टिंग में होगा, जहां से लाइन स्टार्ट हो रही है, लड़के से स्टार्ट हो रही है लाइन, लड़के से, लड़के से लाइन स्टार्ट हो रही है तो लास्ट में भी लड़का ही आएगा। तो मतलब एक लड़का ज्यादा होगा। अब लड़के होंगे कितने, तेरह, और लड़कियां कितनी होंगी, बारह। पूछा क्या लड़कियों की संख्या जो कि बारह है।
अगर लड़की होती स्टार्टिंग में, प्रारंभ में लड़की होती तो लास्ट में भी लड़की ही आती। ऐसा कब होता है? जब विषम संख्या होती है। अगर 25 की जगह 30 का पूछ ले तो अगर स्टार्टिंग में बॉय है तो अंत में गर्ल आएगी, तो 15 15 बराबर हो जाएंगे इस तरीके से। लेकिन अगर सम संख्या ना हो, विषम हो, तो जो स्टार्टिंग में होता है वही लास्ट में होता है। ये आपके सवाल का सही जवाब हो जाएगा, 12 लड़कियां हैं। अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लो, शेयर नहीं किया तो शेयर कर लो। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।